चलिए गाइस, ज़्यादा देर नहीं करते हैं, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे भाई सेट नंबर तेरह को। जैसा कि आप लोगों को पता है कि डेली रीजनिंग का क्लास चलता है आठ बजे, थोड़ा सा आज लेट हो गया है तो सॉरी मेरे भाई, ठीक है। आइए हम लोग जल्दी जल्दी क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छः से स्टार्ट है रीजनिंग के क्वेश्चन, तो जल्दी से ध्यान लगाइए और जुड़ जाइए मेरे साथ और दीजिए इस क्वेश्चन का जवाब, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को एक बार पढ़िए, आप लोग रीड कीजिए, तब तक मैं भी यहाँ पर चेक कर ले रहा हूँ कि लाइव स्ट्रीमिंग एक्चुअल में होने लगा है या फिर नहीं। चलिए लाइव स्ट्रीमिंग तो हो रहा है दोस्त, आवाज़ सब कुछ क्लियर है, ठीक है। चलिए बोला कि कैमल को आपको सिक्स एट फाइव फोर सिक्स के रूप में कोड किया जाता है मेरे भाई, यानी कि लिखा जाता है, तो प्रूफ को क्या लिखा जाएगा। देखिए सी का तो पोजीशन होता है तीन, तो आप कहेंगे तीन का दोगुना छह लिख दिया है, लेकिन ए का पोजीशन होता है एक, तो क्या एक का दोगुना आठ होता है, तो आप कहेंगे नहीं, इसका मतलब कि ये पैटर्न नहीं फॉलो करेगा, कुछ दूसरा सोचना पड़ेगा। आप कहेंगे कि अपोजिट से काम बनेगा, तो आप कहेंगे नहीं, या फिर आप कहेंगे कि डायरेक्ट डिकोड किया होगा, तो मेरे भाई यहाँ पर सी है और यहाँ पर पी है, यहाँ पर ए है, एम ही एल है, पी आर ओ ओ एफ आपको मिल ही नहीं रहा है, ठीक है, तो डायरेक्ट डिकोड भी नहीं किया है। तो आइए समझते हैं, कैमेल है ना, सी ए एम ई एल, ठीक है, कैमेल है। सी का पोजीशन क्या होता है, तो आप कहेंगे तीन, या फिर डायरेक्ट हम अपोजिट समझते हैं। सी का अपोजिट क्या होता है, तो आप कहेंगे कि होता है एक्स, ठीक है, एक्स। ए है, ए का तो सबको पता हो जाएगा कि जेड है, एम का भी सबको पता हो जाएगा कि एन है भाई, एम एन एक दूसरे का अपोजिट। ई का बताए हैं कि इवनिंग, ठीक है, तो भी हो जाएगा। और एल का बताए हैं कि लो, लो कहने का मतलब एल ओ, एल का अपोजिट ओ, ठीक है, ओ। अपोजिट करने के बाद हम लोग क्या देखते हैं दोस्त यहाँ पर कि एक्स का पोजीशन कितना होता है, तो आप कहेंगे चौबीस, तो आप कहेंगे सर यहाँ पर चौबीस कहाँ है, छह है, ठीक है। तो मेरे भाई यहाँ पर अगर चौबीस लिखते हैं तो चौबीस कहने का मतलब कि चार दो छह, अरे वन सिंगल डिजिट में लिखना चाहें तो चार दो छह हो जाएगा। और इसका पोजीशन होता है छब्बीस, छब्बीस, छब्बीस कहने का मतलब कि छह दो आठ। एन का पोजीशन होता है चौदह, चौदह कहने का मतलब कि चार एक पाँच। भी का पोजीशन होता है आपको मेरे भाई बाईस, तो बाईस कहने का मतलब क्या हो जाएगा दो दो चार, ठीक है। और लास्ट में ओ है, तो ओ का पोजीशन होता है पंद्रह, और पंद्रह कहने का मतलब कि पाँच एक छः, यानी कि यही पैटर्न आपको फॉलो कर गया, ठीक है दोस्त। तो आइए प्रूफ को जल्दी से लिख लेते हैं। प्रूफ है, इसका अपोजिट चाहिए भाई, अपोजिट चाहिए तो हो जाएगा आपका पी का अपोजिट हो जाएगा, के पी ठाकुर सिखाए हैं कि हो जाएगा, इंडियन रेलवे सिखाए हैं, इंडियन रेलवे हो जाएगा। अभी बताया कि लो, ओ का अपोजिट क्या हो जाएगा ओ, एल का, माफ कीजिएगा, ओ का अपोजिट क्या हो जाएगा यल, या फिर यल का अपोजिट क्या हो जाएगा ओ, ठीक है, तो लो।
ये हो गया एल, ये हो जाएगा एल। एफ यू, ई का इवनिंग सिखाए हैं, एफ का सिखाए हैं एफ यू, ठीक है, तो यू, एफ का अपोजिट हो जाएगा यू। डायरेक्ट आप डिकोड कर दीजिए। ये होता है ग्यारह, के का मतलब ग्यारह, ग्यारह करने का मतलब एक एक दो हो जाएगा। आई का मतलब नौ, सिंगल डिजिट है, डायरेक्ट लिख दीजिए। एल का मतलब बारह, बारह करने का मतलब एक और दो आपका तीन हो जाएगा, यहाँ पर भी तीन हो जाएगा। यू का मतलब इक्कीस, इक्कीस करने का मतलब कि दो एक तीन हो जाएगा, क्योंकि सिंगल डिजिट में हमको लिखना है भाई। तो उनतीस तीन सौ तैंतीस आपका आंसर हो जाएगा, किधर है उनतीस तीन सौ तैंतीस, ऑप्शन नंबर डी। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था ये पहला क्वेश्चन। आई नेक्स्ट, चलिए इस क्वेश्चन को समझिए। बोला गया है कि नीचे दी गई श्रृंखला में ऐसे कितने आठ हैं जिनमें से प्रत्येक अपनी ठीक अनुवर्ती संख्या द्वारा पूर्णतः विभाज्य भाई, यानी कि ठीक बाद वाली संख्या से पूर्णतः आपका विभाज्य है। अनुवर्ती का मतलब होता है बाद, ठीक है, पूर्ववर्ती नहीं बोला है, अनुवर्ती बोला है, इसका मतलब कि बाद वाली संख्या से विभाज्य होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए कितने पेयर हैं भाई, आप लोग एक बार दिमाग लगाइए और देखिए। तो यहाँ पर आठ चार हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद आप आठ पाँच नहीं होगा, आठ दो हो जाएगा, आठ चार हो जाएगा, आठ आठ हो जाएगा, क्योंकि आठ से आठ डिवाइड है, या फिर आठ दो भी हो जाएगा, ठीक है, ये भी हो जाएगा, आठ दो हो जाएगा, आठ एक हो जाएगा और आठ चार हो जाएगा, ठीक है। कितना हो गया, तो आप कहेंगे एक दो तीन, यहाँ पर दो है तो तीन दो पाँच, एक छः, एक सात, एक आठ, ठीक है। तो B is your right answer. I next, इस क्वेश्चन को देखिए मेरे भाई क्या बोल रहा है, समझने की कोशिश कीजिएगा। ये तो डायरेक्ट मेरे भाई एल का मतलब प्लस, एम का मतलब माइनस, एन का मतलब गुणा, सबको लिखिए। एन का मतलब गुणा, गुणा लिख दीजिए दस। एल का मतलब है प्लस, प्लस बयालीस हो गया। पी का मतलब क्या है, पी का अर्थ है प्लस, अरे प्लस दोनों का अर्थ हो जाएगा। एन का मतलब क्या है मेरे भाई, एन का मतलब है गुणा, तो ठीक है दस हो गया। एल का मतलब, एल का मतलब है प्लस, तो प्लस बयालीस हो गया, ठीक है। पी का मतलब, तो पी का मतलब भी यहाँ पर प्लस ही है दोस्त, कोई बात नहीं, ठीक है, प्लस हो गया आपका। तो यम का मतलब यहाँ पर माइनस है, तो माइनस हो जाएगा आठ, ठीक है। इसी का कैलकुलेशन करना है, कीजिए दोस्त। कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चौदह दाम एक सौ चालीस और एक सौ चालीस और बयालीस कितना हो जाएगा, एक सौ बयासी, एक सौ बयासी दो एक सौ चौरासी, और एक सौ चौरासी में से आठ को घटाना भी है तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौरासी माइनस आठ, एक सौ चौरासी माइनस आठ करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ छः चौदह हो जाएगा सत्रह, एक सौ छिहत्तर हो जाएगा तो option number A. Very simple question था ये। आई नेक्स्ट, इस क्वेश्चन को समझिए। बोला कि राम और श्याम भाई हैं मेरे भाई, राम और श्याम भाई हैं, ठीक है। बोला है कि रेखा जो है सरिता की पुत्री है, ठीक है। रेखा किसकी पुत्री है, तो आप कहेंगे सरिता की, ठीक है। रेखा जो है आपको सरिता की पुत्री है। बोला है कि सरिता श्याम की क्या है मेरे भाई, पत्नी है। श्याम की पत्नी कौन हो जाएगी, तो आप कहेंगे सरिता।
ठीक है, इसको रेक्टेंगल में कर देंगे तो पति पत्नी हो जाएगा, आपको सिखा रखे हैं, डेली यही बात बताते हैं, ठीक है। और रेखा सरिता की पुत्री है तो दोनों की पुत्री हो जाएगी रेखा, ठीक है, रेखा एक पीढ़ी नीचे। तो बोल रहा है कि रेखा का राम से क्या संबंध है मेरे भाई, तो रेखा का राम से क्या संबंध है, देखिए रेखा का राम से क्या संबंध है, तो राम का ये क्या लगेगी, तो आप कहेंगे कि राम का भाई श्याम है और श्याम की लड़की है, तो भाई की लड़की क्या लगेगी, भतीजी, यानी कि कजन। आई नेक्स्ट, चलिए बोला कि इस प्रश्न का में कथन में विभिन्न तत्वों के बीच आपको संबंध दिखाया गया है, तो इस कथन के बाद दो निष्कर्ष हैं, तो बताना है कि कौन सा सही है मेरे भाई। देखिए टी ग्रेटर देन एच और एच ग्रेटर देन यू और यू लेस देन आर है और आर लेस देन आपका एस है, ठीक है, और इज इक्वल टू डी है और लेस देन ए है और ए लेस देन या फिर इक्वल टू वाई है। तो आपसे निष्कर्ष बोला है कि एच जो है ग्रेटर देन एस है, देखिए एच आपका ग्रेटर देन यू है जबकि यू आर से छोटा हो गया। यहाँ पर देखिए जब भी एक साइड में साइन रहता है तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी रहती है कि सही हो जाए, लेकिन एक साइन यहाँ पर जा रहा है सेम में, एक जा रहा है अपोजिट में, ठीक है, कभी सही हो ही नहीं सकता, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिए यच आपको बड़ा है यू से, लेकिन बोल रहा है कि यू जो है छोटा है आर, यू जो है छोटा है या फिर बराबर है आर से, और आर को बोल रहा है कि छोटा है बराबर है आर से, ठीक है। कहने का मतलब क्या हुआ, पूरा हटाकर हम आपको समझाते हैं कि यहाँ पर जो जो साइन था इसी तरह से रहता, ठीक है, यहाँ पर भी साइन ऐसे रहता और यहाँ पर भी साइन ऐसे रहता, तो ये संभावना था, ठीक है। अभी पूरा तरीका से हम नहीं बोल रहे हैं कि ये सही ही होगा, लेकिन ये संभावना था कि आपका एच ग्रेटर देन यस हो जाता। लेकिन यहाँ पर देखिए चिन्ह आपको बदल गया है, चिन्ह दोनों तरफ से, इसका दोनों तरफ से अपोजिट साइड में मुंह खुला हुआ है, तो ये ऑलरेडी गलत हो जाता है, ठीक है। इसमें सोचने वाली बात ही नहीं होती है, मैथ का सोल्यूशन होगा दोस्त रीजनिंग के बाद। अब देखिए बोला है कि y जो है ग्रेटर देन यस है, देखिए y को बोला है कि यस से बड़ा है, जबकि यहाँ पर देखिए कि यस जो है इज इक्वल टू यहाँ पर d है और d लेस देन ए है और a less than equal to y है, तो कहने का मतलब कि अगर यस के बारे में देखा जाए तो यस जो है आपका लेस देन वाई हो सकता है, ठीक है। अगर सब में यहाँ पर बराबर और लेस देन रहता तब आपको यस लेस देन या फिर इक्वल टू आपका वाई होता, तो ये स्टेटमेंट सही हो जाता। लेकिन यहाँ पर बराबर नहीं है, यहाँ पर जिसको हम लाल लाल कर रहे हैं इस पर बराबर नहीं है, तो बराबर नहीं इसका मतलब है कि यस आपका जो है वाई से छोटा हो सकता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर छोटा और बराबर एक साथ नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर बोला है कि y greater than equal to s है, तो ये गलत है दोस्त, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा है तो दो बार मेरी बात को सुनिए कि मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। आइए नेक्स्ट, दोनों गलत है। चलिए अगली संख्या ज्ञात करना है दोस्त। देखिए तीन है, पंद्रह है, पच्चीस है, पांच गुना कर दिया है क्या, हम्म देखिए पांच गुना कर दिया है, तीन पांच है पंद्रह, यहाँ पर लिख देते हैं तीन पंद्रह पच्चीस तीन सौ पचहत्तर तीन सौ पंचानवे अंठानवे सौ पचहत्तर। इसका मतलब कि जरूर गुणा किया होगा तभी इतना ज्यादा नंबर आ रहा है लास्ट में। ये तीन पाँच पंद्रह कर दिया है, पंद्रह से तो जाएगा नहीं, तो क्या कर दिया है कि दस जोड़ दिया है, ठीक है, पंद्रह दस पच्चीस हो जाएगा। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो ये पंद्रह पांच है दस है, इसका मतलब कि पंद्रह आएगा, ठीक है, तो पंद्रह से गुणा कर देगा, पंद्रह पाँच पचहत्तर के पांच, पंद्रह दूना के तीस, तीन आ, तीस सात सैंतीस, ठीक है, बिल्कुल सही है मेरे भाई। पंद्रह से गुणा कर दिया, यही पैटर्न फॉलो किया है, पहले पांच से गुणा किया दस जोड़ दिया, फिर पंद्रह से गुणा किया तो अब कितना जोड़ेगा, तो पंद्रह के बाद आता है बीस, तो बीस जोड़ देगा, देखिए ना पचहत्तर बीस पंचानवे, ठीक है, तो इसका मतलब है कि बीस के बाद आता है पच्चीस, तो ये पच्चीस से गुणा किया है, ठीक है, पच्चीस से गुणा किया है, तो ये पच्चीस से गुणा किया है तो जाहिर सी बात है कि पच्चीस के बाद आता है तीस, तो इसमें तीस जो है जोड़ा होगा, तो अंठानवे सौ पचहत्तर प्लस तीस आपका आंसर हो जाएगा, पाँच सात तीन दस के शून्य अंठानवे एक निन्यानवे, निन्यानवे सौ पाँच, ठीक है, किधर है ऑप्शन नंबर ए में। आई नेक्स्ट, इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सब लोगों का जवाब आना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्न वेन आरेख में निम्न में से कौन सा संख्या केवल लंबे और फेयर को दर्शाती है भाई, लंबा होना चाहिए और फेयर होना चाहिए, केवल बोला है, केवल लंबा और फेयर। देखिए लंबा किधर है भाई, वृत्त को, फेयर किधर है, त्रिभुज को, तो वृत्त और त्रिभुज में होना चाहिए, बाकी सब में नहीं होना चाहिए। कौन है, त्रिभुज और वृत्त में सिर्फ और सिर्फ आपका केवल सात ही है, सात के अलावा कुछ नहीं। देखो पंद्रह करेंगे तो ये वर्ग में भी आ जा रहा है, ठीक है, तो केवल आपका सात आंसर हो जाएगा। आई नेक्स्ट, बोला कि ए बी के बिल्कुल दाएं बैठा है मेरे भाई, ए जो है बी के बिल्कुल दाएं बैठा है, तो बी के बिल्कुल दाएं कौन बैठ गया, ए। बोला कि ए चार स्थान दाईं ओर जाता है, ठीक है, चार स्थान दाईं ओर, यानी एक दो तीन चार स्थान दाईं ओर गया। और यहाँ पर और बी के बारे में बोला है कि बी चार स्थान बाईं ओर जाता है, बी एक दो तीन चार बाईं ओर चल गया बी चार स्थान, ठीक है। तो बोला है और वे दोनों छोर पर पहुंच जाते हैं, लास्ट पोजीशन पर ये दोनों जो है पहुंच गया। तो बोला कि पंक्ति में व्यक्तियों की कुल संख्या कितनी है मेरे भाई, तो कहेंगे कि चार व्यक्ति यहाँ हो जाएगा और चार व्यक्ति यहाँ, आठ व्यक्ति और बी और ए, आठ दो दस व्यक्ति, ठीक है। आई नेक्स्ट, बोला कि शब्दों के उच्च समुच्चय का चयन करें जिस आ, जिसके शब्दों के बीच संबंध को दिए गए वेन आरेख द्वारा सर्वोत्तम ढंग से दर्शाया गया। देखिए मेरे भाई उल्टा दे दिया है, पहले आपको दे करके वेन आरेख पूछता था, अब वेन आरेख दे करके आंसर पूछ रहा है। देखिए रंग है तो मेरे भाई यहाँ पर लाल क्या है, लाल, तो आप कहेंगे रंग के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। अरे लाल एक रंग, लाल एक प्रकार का रंग ही है, ऐसा फिगर तो है नहीं, खत्म। गांव जो है आपका आ जाएगा शहर के अंतर्गत मेरे भाई, ऐसा फिगर है नहीं, ठीक है। यहां पर अगर देखा जाए पुरुष वकील और पिता आपका वकील और शहरी है, अगर वकील देखा जाए वकील, तो वकील आपको कुछ वकील पिता भी हो सकते हैं, ठीक है, पिता भी, और कुछ पिता और कुछ वकील आपको शहरी भी हो सकता है, ठीक है, शहरी। तो ऐसा कौन फिगर है, तो फिगर आपको बोल रहे हैं कि एकदम मैच कर रहा है दोस्त, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर डी को भी आप एक नजर देखना चाहें तो देख लीजिए, पुरुष है तो मेरे भाई पुरुष, पुरुष क्या स्त्री हो सकती है, ऐसे कभी कॉम्बिनेशन आएगा, कुछ पुरुष स्त्री है, इसमें तो कुछ कॉम्बिनेशन आएगा, अलग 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 आ जाएगा, ठीक है, तो ये तो गलत हो जाएगा। आइए नेक्स्ट, चलिए बोला कि यदि यफ से शुरू करते हुए प्रत्येक दूसरे अक्षर को अंग्रेजी वर्णमाला के अनुक्रम से निकाल दिया जाता है तो बाएं छोर से बारहवां अक्षर क्या होगा। देखिए A B C D E E तक कुछ नहीं किया है, A B A B C D E तक कुछ नहीं किया है। अब यफ से शुरू क्या कर दिया है भाई कि दूसरा का वाला को हटा दिया है, ठीक है। तो यफ के बाद क्या आता है, तो आप कहेंगे जी, क्या यफ से शुरू करते हुए यानी कि यफ को हटा दिया है, ठीक है, यफ से शुरुआत कर दिया है, तो यफ के बाद जी आ जाएगा, यच को हटा देगा आई आ जाएगा, आई के बाद जे आता है खत्म, के हो जाएगा, के के बाद आपका आता है यल, यल के बाद आई एम, ठीक है, यम के बाद आता है आपका यन, तो यन को खत्म ओ कर दीजिए, ओ के बाद आता है पी, पी को खत्म क्यू कर दीजिए, क्यू के बाद आता है आर, आर को खत्म यस कर दीजिए, यस के बाद आता है आपको टी, टी को खत्म करके यू कर दीजिए, ठीक है, यू के बाद आता है भी, भी के खत्म करके डब्ल्यू कर दीजिए, ठीक है, इतना से आ जाना चाहिए बारह अक्षर, बारह से ज्यादा नहीं लिखना है, ठीक है। तो बारहवां देखिए कौन है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, यानी कि यस आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई नेक्स्ट बोल रहा है कि क्या बच्चों के लिए, ठीक है, देखिए क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो रहा है, ठीक है दोस्त, थोड़ा सा यहाँ पर डिस्टर्बेंस हो गया, ठीक है, नेटवर्क का। देखिए बोल रहा है कि क्या बच्चों के लिए गृह कार्य यानी कि होमवर्क होना चाहिए, यानी कि स्कूल में जो होमवर्क होता है वो क्या होना चाहिए। तो बोला तर्क हाँ, बच्चे केवल गृह कार्य होमवर्क करके ही अपनी परीक्षा उत्तीर्ण कर सकते हैं। मेरे भाई होना चाहिए, लेकिन केवल लगा दिया है कि केवल गृह कार्य यानी कि होमवर्क करके ही परीक्षा उत्तीर्ण कर लेगा, तो ऐसा संभव नहीं है, ठीक है, केवल वाला तो ऐसा ही गलत होता है, ठीक है। दूसरा बोला है नहीं, बच्चों को आराम करने और पढ़ाई से ध्यान हटाने के लिए भी समय चाहिए। बिल्कुल सही है मेरे भाई, क्योंकि होमवर्क आप ज्यादा दे दीजिएगा तो वो बिल्कुल पढ़ाई में ही लगा रहेगा, लेकिन यहाँ पर स्टेटमेंट के अनुसार कंक्लूजन सही है कि नहीं, बच्चों को आराम करने के लिए आपको पढ़ाई से ध्यान हटाने के लिए भी समय जो है चाहिए, ठीक है। तो दूसरा आपका तर्क जो है मजबूत है, तो केवल दो हो जाएगा, केवल दो, ठीक है। बी किसमें है, तो ऑप्शन नंबर सी में। आई नेक्स्ट चलिए बोला कि प्रश्नवाचक चिन्ह को उस विकल्प से बदलें जो युग में लागू तर्क के अनुसरण करता है। देखिए तो सौ तुरंत सोलह तो छह का क्यूब होता है, ये इक्यासी है तो नौ का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, इक्यासी है, लिख देते हैं यहाँ पर, ये इक्यासी है, ठीक है ना। तो 104 तो किसी का क्यूब नहीं होता है, ए पैटर्न फॉलो नहीं करेगा दोस्त, इसको हटाइए, ए पैटर्न फॉलो नहीं कर रहा है, दूसरा कोई उपाय सोचिए। अगर यहाँ पर देखते हैं तो छह एक सात दो नौ हो जा रहा है, ठीक है, इसका डिजिट सम जो है, डिजिट सम नौ हो गया, और नौ का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, इक्यासी आ रहा है, ठीक है। उसी प्रकार से इसका डिजिट सम कितना हो जाएगा, एक प्लस जीरो प्लस चार यानी कि पांच, तो पांच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस आ जाएगा, बिल्कुल सेटिस्फाई कर गया आपका ऑप्शन नंबर बी। आइए नेक्स्ट, इस क्वेश्चन को देखिए और जवाब दीजिए दोस्त, ठीक है, इस क्वेश्चन पर दिमाग लगाइए।
इस क्वेश्चन पर दिमाग लगाइए दोस्त। बोल रहा है कि फ़िल्म के प्रमोशन के दौरान निर्माता टीम मीडिया के सामने फ़िल्म के मुख्य बिंदुओं को पेश करती है मेरे भाई, ठीक है, यह स्टेटमेंट बोल रहा है। चलिए आइए कंक्लूजन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। कंक्लूजन क्या बोल रहा है, ठीक है, बोला है कि निर्माता टीम फ़िल्म के बारे में मीडिया को क्या बताना बताया जाना चाहिए, इसके लिए उत्सुक है, इसलिए वह सही प्रचार बनाते हैं। बिल्कुल सही है मेरे भाई, क्योंकि सब लोग चाहता है कि मीडिया के सामने कुछ अच्छा बिंदुओं को पेश किया जाए और इसके लिए वो जो है आपका आ, उसकी जो टीम है वो उत्सुक भी रहती है, ठीक है, ताकि कि हम जल्दी से जल्दी अपना प्रचार करें, बताएँ, ठीक है, लोगों को, तो ये सही है। दूसरा, एक निर्माता टीम उम्मीद करती है कि वो फ़िल्म सफल हो मेरे भाई, तो सब उम्मीद करेगा, जो भी फ़िल्म बनाएगा वो उम्मीद करेगा कि उसका फ़िल्म सफल हो। तो दोनों आपका तर्क जो है मज़बूत है, यानी कि दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं। किधर है दोनों? ऑप्शन नंबर सी में। आई नेक्स्ट, चलिए आ, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया मेरे भाई, मिसिंग नंबर का, मिसिंग नंबर का क्वेश्चन आ गया ना। चलिए देखिए क्या किया है, तीन तीन पांच कितना हो जाएगा आठ, और आठ तेरह, तेरह सात बीस एक इक्कीस, यानी ये सात का तीन गुना आ गया, इक्कीस जो है सात का तीन गुना आ गया। अगर यहाँ देखना चाहें तो आठ आठ सोलह और आठ तीन चौबीस, क्योंकि नौ का एक हम सात को दे दिए, ठीक है, तो आठ तीन चौबीस हो जाएगा, तो आठ का भी तीन गुना आ गया मेरे भाई चौबीस। तो उसी प्रकार से यहाँ देख लीजिए, जैसे देखते हैं ये है दो तीन पाँच चार नौ, तो इसका मतलब यहाँ पर तीन होना चाहिए, तभी ना तीन का तीन गुना हो जाएगा नौ, तो आप कहेंगे बिल्कुल, तो बीच में आ जाएगा तीन। नेक्स्ट, चलिए बोला कि सभी अध्यापक बुजुर्ग होते हैं मेरे भाई, सभी अध्यापक जो है अध्यापक बुजुर्ग के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। बोला कुछ महिलाएँ अध्यापक होती है मेरे भाई, कुछ महिला जो है यहाँ पर महिला अध्यापक हो गई, ठीक है। आइए आंसर देखते हैं, इसका कंक्लूजन देखते हैं, स्टेटमेंट हो गया। बोला कि सभी बुजुर्ग महिलाएँ हैं, देखो सभी बुजुर्ग किधर महिलाएँ हैं, तो कुछ बुजुर्ग आपको महिलाएँ हो सकता है, ठीक है, रेड रेड वाला, तो ये गलत हो जाएगा। दूसरा बोला है कुछ महिलाएँ बुजुर्ग होती हैं, तो बिल्कुल सही मेरे भाई, यहाँ पर कुछ जो महिलाएँ हैं वो बुजुर्ग के अंतर्गत भी आ रही है, ठीक है, रेड रेड वाला, तो आप कहेंगे कि दूसरा केवल सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। आइए नेक्स्ट, चलिए अगली श्रृंखला में क्या होगा मेरे भाई, ये देखिए तो इकहत्तर दस इक्यासी, ऐसे नहीं किया है, अल्टरनेट किया शायद, इकहत्तर तीन चौहत्तर, चौहत्तर तीन सतहत्तर, सतहत्तर तीन अस्सी, बिल्कुल पैटर्न फॉलो किया गया, तो एक स्टेप बाद क्या आ जाएगा अस्सी तीन तिरासी, दूसरा वाला से कोई मतलब ही नहीं, ठीक है, अस्सी तीन तिरासी यानी कि ऑप्शन नंबर बी। आइए नेक्स्ट, चलिए जल प्रतिबिंब बनाना है मेरे भाई, वाटर इमेज।
यहाँ पर नीचे बनेगा। देखिए वाटर इमेज बनाएंगे तो ए पहले आए तो पहले ए ही आएगा, यहाँ पर यक्स तो आएगा नहीं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वाटर इमेज बनाएंगे तो ए पहले है तो यक्स पहले आ जाएगा, नहीं। वाटर इमेज बनाएंगे तो ए उल्टा हो जाएगा ऐसे, ठीक है, ऊपर की ओर देखने लगेगा, जबकि ये सीधा सीधा दिया है, खत्म। अब देखिए डी तो ज्यों का त्यों रह जाएगा मेरे भाई, फिर ए है तो ए उल्टा की ओर दिखेगा ऐसे, जबकि ऑप्शन नंबर बी में सीधा सीधा दे दिया है ए को। ऑप्शन नंबर सी एक ही बच गया, आंसर हो जाएगा। आई नेक्स्ट बोला कि नीचे देखिए प्रश्न आकृति में दिखाए अनुसार कागज को मोड़कर काटने तथा खोलने के बाद किस उत्तर आकृति जैसा दिखाई देगा। आकृति है ये नहीं है, कुछ ऐसा दिखाई देता। इसको अगर खोलते हैं यहाँ पर ना, तो ऐसे खोलते तो यहाँ पर ए वाला हो जाता और ए पॉइंट हो जाता और दो पॉइंट यहाँ पर हो जाता। उसके बाद फिर यहाँ पर खोलते हैं, ठीक है, फिगर तो है नहीं क्योंकि ऐसे घुमाया था, तो ए फिर तीनों यहाँ पर आ जाता, एक दो तीन, ठीक है। फिगर आता तब दोस्त, यहाँ पर फिगर ही कट गया है, हम क्या बताएं, ठीक है, उसको हटाइए। क्वेश्चन नंबर पैंसठ समझिए, ये तो डायरेक्ट आपका परपोर्शन का क्वेश्चन आ गया। बारह बट्टे इक्यावन बराबर कर दीजिए यक्स बट्टे सत्रह, ठीक है, यहाँ पर इक्यावन है। देखिए सत्रह का तीन गुना है तो यक्स का तीन गुना, यानी कि यक्स का वैल्यू कितना होना चाहिए, चार, चार का तीन गुना बारह हो जाएगा। आइए नेक्स्ट, चलिए छाछठ समझिए। बोला कि एक महिला पूरब दिशा की ओर सात किलोमीटर चलती है, डायरेक्शन समझ लीजिए, ऊपर होता है एन ई एस डब्ल्यू, ये सबको समझ में आना चाहिए। पूरब सात किलोमीटर गई मेरे भाई, चला दीजिए। बोला कि दाएं मुड़ती है यानी कि नीचे आएगी और तीन किलोमीटर चलती है, तीन किलोमीटर चलती। बोला कि फिर दाएं मुड़ती है और तीन किलोमीटर चलती है, अब दाएं जिधर से गई थी उधर आने लगेगी और चली कितना, तीन किलोमीटर। फिर वह उत्तर दिशा में आठ किलोमीटर जाती है, यानी कि उत्तर ऊपर होता है तो आठ किलो चल गई, ठीक है। ये देखिए डिस्टेंस, ए तीन था तो यहाँ पर ये तीन हो गया, सिमेट्रिक फिगर है, तो ऊपर कितना चल गई, पांच, ठीक है, पांच। यहाँ पर भी ये तीन हो जाएगा, तो शुरुआत में कितना चली थी, तो मान लीजिए कि यहाँ से यहाँ तक जिसको हम लाल लाल कर रहे हैं मोटा वाला, इतना तक चार रहा होगा। बोला कि और दाएं मुड़ती है और चौदह किलोमीटर जाती है मेरे भाई, यहाँ से दाएं मुड़ी और चौदह किलोमीटर चल गई, ठीक है, चौदह किलोमीटर चल गई। बोला कि अंत में वो दाएं मुड़ती है और पांच किलोमीटर चलती है, फिर दाएं मुड़ेगी यानी कि नीचे आएगी और पांच किलोमीटर चल जाएगी। यहाँ पर सिमेट्रिक फिगर है, ये पांच तो ये भी पांच, ठीक है, सेम रूट पर आ गई मेरे भाई, सेम रास्ता पर आ गई। तो बोला कि वह शुरुआती बिंदु से कितनी दूर है मेरे भाई, तो ये चौदह किलोमीटर चली है ना, तो देख लीजिए अगर यहां से हम देखना चाहें यहां से, ठीक है, तो ए तो पांच है, सिमेट्रिक है, तो नीचे तीन है तो ऊपर भी तीन हो जाएगा, ठीक है। चौदह में से तीन घट गया, बाकी बच गया ग्यारह। यहां से लेकर के यहां तक कितना है, तो आप कहेंगे सात है, ठीक है, सात है। और सात के बाद यहां से लेकर के यहां तक कितना है, तो आप कहेंगे कि ये जो हम कर्व लाइन कर रहे हैं वो ग्यारह है, तो ग्यारह सात कितना हो जाएगा, अठारह किलोमीटर। आइए नेक्स्ट, इस क्वेश्चन पर दिमाग लगाइए, क्वेश्चन नंबर सड़सठ पर।
चलिए क्वेश्चन नंबर सड़सठ समझते हैं भाई, पजल आ गया लगता है कि। बोल रहा है कि राहुल, विराट, यूसुफ, सुनील और रॉबर्ट जो है दोस्त हैं। सुनील, विराट और राहुल जो है क्रिकेट खेलता है, यूसुफ फुटबॉल, टेनिस और बैडमिंटन खेलता है। केवल यूसुफ और रॉबर्ट ही फुटबॉल और टेनिस खेलते हैं। राहुल और सुनील हॉकी और बैडमिंटन खेलता है। सुनील तैराकी भी करता है, जबकि रॉबर्ट को हॉकी भी पसंद है। तो बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा खेल केवल एक खिलाड़ी द्वारा खेला जाता है मेरे भाई? यहाँ पर कौन सा खेल जो है केवल एक खिलाड़ी द्वारा खेला जाता है? कौन ऐसा खेल है जो एक खिलाड़ी द्वारा खेला जाता है? तो हम देख रहे हैं कि सुनील तैराकी करता है और तैराकी किसी में कॉमन नहीं है, तो तैराकी ऐसा खेल है जो एक खिलाड़ी द्वारा खेला जाता है, सुनील के द्वारा, ठीक है। तो तैराकी आंसर मार दीजिए, इसको डायग्राम बनाने की कोई जरूरत नहीं है दोस्त। देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा खेल केवल एक खिलाड़ी द्वारा खेला जाता है, दूसरे खिलाड़ी द्वारा नहीं। तो आप कहेंगे कि सुनील तैराकी खेलता है, इसके अलावा कोई खेलता है? तो आप कहेंगे नहीं, पूरा हम क्वेश्चन पढ़ दिए, ठीक है। तो तैराकी आपका आंसर हो जाएगा कि तैराकी खेल जो है केवल एक खिलाड़ी सुनील खेलता है। आई नेक्स्ट, चलिए कथन और निष्कर्ष समझते हैं। बोल रहा है कथन निष्कर्ष कि भारत में निर्मित सभी आइसक्रीम ब्रांडों में से अमूल ब्रांड की बिक्री पिछले पांच वर्षों में सबसे अधिक है, ठीक। अन्य आइसक्रीम ब्रांडों की बिक्री प्रत्येक वर्ष उतार चढ़ाव होता है। सिंपल शब्दों में हम कहें तो अमूल का जो है बिक्री आ, आ, पांच वर्षों में सबसे अधिक हाई फाई है और अन्य सब ब्रांडों का जो है बिक्री है उसमें कम बेसी होते रह गया है, ठीक है, कम ज्यादा। चलिए निष्कर्ष समझते हैं। बोला है कि भारत के निवासियों के बीच अमूल प्रसिद्ध, यानी कि अमूल जो है आइसक्रीम का स्वाद लोकप्रिय है। बिल्कुल, क्यों भाई उसका ब्रांड वैल्यू ज्यादा है? तो आप कहेंगे कि उसका स्वाद लोकप्रिय होगा, उसकी डिमांड ज्यादा होगी, उसका मैन्युफैक्चर बढ़िया से होता होगा, ठीक है, उसका प्रोडक्शन में कोई कमी नहीं होगी, ठीक है। हाँ, प्रोडक्शन में कोई कमी नहीं, मतलब कि उसमें जो है एक होता है ना, स्वाद के अलावा भी आपका हो जाएगा उसकी क्वालिटी में, ठीक है, तो ये आपका सही हो जाएगा। दूसरा हो जाएगा कि अन्य सभी भारतीय आइसक्रीम ब्रांडों की बिक्री ज्ञात है। बिल्कुल सही। आप कहेंगे कैसे आप पता कर लिए? मेरे भाई अगर बिक्री ज्ञात नहीं होती अन्य ब्रांडों की आइसक्रीमों की तो कैसे स्टेटमेंट बोल देता है कि अन्य सभी ब्रांडों में से अमूल की बिक्री पिछले पांच सालों में सबसे अधिक है? इसका मतलब है कि सबका ब्रांड पता है, अरे सबका जितने भी ब्रांड है उसका बिक्री पता है, ठीक है, तभी बोल रहा है कि अमूल ब्रांड जो है सबसे अलग है, यानी कि पांच साल में सबसे अधिक कमाई किए हैं, ठीक है। आइए नेक्स्ट, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन समझिए। बोल रहा है कि यहाँ पर सी का अर्थ है तेईस, ये आपका कॉपीराइट है, एट द रेट का मतलब है चार, यहाँ पर डॉलर का मतलब है छह, एंड का मतलब सत्रह, परसेंटेज का मतलब नब्बे है, तो इसका वैल्यू बताना है भाई। कॉपीराइट का मतलब कितना है तेईस प्लस यहाँ पर और का मतलब कितना है सत्रह।
मल्टीप्लाई बाई है, एट द रेट का मतलब है चार और माइनस है माइनस लगा दीजिए, परसेंटेज का मतलब कितना है नब्बे, डिवाइड है डिवाइड लगा दीजिए, डॉलर का मतलब कितना है छह। चलिए इसी को सोल्व कीजिए दोस्त, कितना आंसर आएगा बताइए। ए तो हो जाएगा आपको पंद्रह छक्के नब्बे, पंद्रह हो गया, ए सत्रह चौके कितना हो जाएगा अड़सठ, और अड़सठ और तेईस जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा इक्यानवे, तो इक्यानवे, और इक्यानवे में से पंद्रह को घटाना है तो इक्यानवे में से आपका नब्बे, नब्बे में से पंद्रह घट गया पचहत्तर, एक ज्यादा छिहत्तर, ऑप्शन नंबर ए। I next बोला कि बीस मार्च तेईस सौ चौदह को गुरुवार है तो बीस मार्च तेईस सौ बीस को सप्ताह का कौन सा दिन होगा मेरे भाई, जिसे यहाँ पर समझिए बीस कुछ ले लीजिए अगस्त दो हजार पांच सुख है, ठीक है। तो हम आपसे पूछते हैं कि 20 अगस्त 2006 को क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि एक दिन ज्यादा हो जाता है यानी कि शनिवार। 2007 में क्या हो जाएगा तो रविवार, लेकिन 2008 में जाएंगे तो रविवार के बाद सोमवार नहीं दाब दीजिएगा, सोमवार के बाद मंगलवार हो जाएगा, क्योंकि एक ये जो है लीप ईयर है, ठीक है, तो लीप ईयर है तो दो दिन बढ़ जाता है, ठीक है, तो ये बात आप समझते होंगे, तो इसको हटाइए। चलिए तेईस सौ चौदह है, बीस पर जाना है तो छह दिन बढ़ेगा, ठीक है, अरे छह दिन बढ़ेगा क्योंकि बीस मार्च का दिन है तो छह दिन बढ़ जाएगा। लेकिन दो तेईस सौ चौदह और तेईस सौ बीस के बीच लीप ईयर कितना आ रहा है, तो आप कहेंगे कि तेईस सौ पंद्रह, तेईस सौ सोलह, सत्रह अठारह तो होगा नहीं, ठीक है, तो तेईस सौ सोलह आपका लीप ईयर है क्योंकि चार से डिवाइड हो रहा है सोलह, तो लीप ईयर है तो एक एक दिन जो है और बढ़ जाएगा, ठीक है, तो छह एक सात दिन बढ़ जाएगा, तो गुरुवार में अगर सात दिन जोड़ेंगे, ठीक है, अच्छा सात ही दिन नहीं बढ़ेगा, देख लेते हैं एक बार, क्योंकि तेईस सौ बीस भी आपका लीप ईयर है, फरवरी के चलते बढ़ जाता है मेरे भाई, क्योंकि आप जो भी आपका लीप ईयर आता है उसमें फरवरी का दिन उनतीस दिन का हो जाता है, जिसके चलते एक दिन और बढ़ जाता है। तो यहाँ पर मार्च न दिया है बीस मार्च, इसका मतलब कि उनतीस फरवरी जरूर आया हो गया, ठीक है, उनतीस फरवरी जो है आपका जरूर आया होगा, तो उनतीस फरवरी आया होगा तो एक दिन और ज्यादा हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तेईस सौ बीस भी आपका लीप ईयर है और बीस मार्च दिया है, यानी कि फरवरी के बाद वाला दिन दिया है, तो एक दिन और इसमें जोड़ दीजिए, ठीक है। तो गुरुवार है तो सात एक आठ दिन जुड़ जाएगा, तो सातवां दिन आपका गुरुवार ही आएगा और एक दिन ज्यादा आपका शुक्रवार आ जाएगा, ठीक है, शुक्रवार। आई नेक्स्ट, कितने त्रिभुज है मेरे भाई, इसमें तो कोई फिगर विगर में कोई आपका ट्रिक लगेगा नहीं, तो डायरेक्ट आप लोग काउंट करते रहिएगा और एग्जाम में आ जाए तो सबसे ज्यादा वाला नंबर को मार दीजिएगा, ठीक है। पचास परसेंट चांस रहता है दोस्त, कभी कभी तो हंड्रेड परसेंट आपका सही ही हो जाता है, फिर भी आप काउंट करना चाहें तो आप इसको अलग अलग करके काउंट कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर समय ज्यादा जाएगा काउंट करने में क्योंकि ट्रिक इसमें कोई अप्लाई हो नहीं रहा है, ठीक है। आई नेक्स्ट, अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करना है भाई, सजाइए, देखिए सजाइए।
सबसे पहले मेरे भाई लेखक होंगे, तभी ना कहानी की शुरुआत होगा। तो आप कहेंगे कि कहानी की शुरुआत हो गई, कहानी लिखा गई मेरे भाई, उपन्यास बन गया। उपन्यास के बाद उसको पुरस्कार थोड़ी ना मिल जाएगा, ठीक है, उसको पहले प्रकाशन करना पड़ेगा, ठीक है, वो प्रकाशित होगा यानी प्रकाशन होगा उसका, उसके बाद लास्ट में उस किताब के लिए पुरस्कार भी मिल सकता है। तो कौन हो जाएगा लेखक? कितने नंबर पर है? तीन, तीन वाला कोई है ये नहीं है दोस्त, <laughs> यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा छियासी का। आई नेक्स्ट, लास्ट में पुरस्कार यानी कि दो, ठीक है। आई नेक्स्ट बोल रहा है कि ऑड चुनिए मेरे भाई, ऑड कौन है? ऑड इसमें आपको चुनना है। मून भी आपका आकाशीय पिंड, अर्थ भी आपका जो है, ये भी आपका जो है ग्रह ही है, मून भी ग्रह उपग्रह एक ग्रह है या फिर उपग्रह है, ठीक है, यानी आकाशीय पिंड इसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। एस्ट्रॉइड भी आपका आकाशीय पिंड होता है। और सैटेलाइट क्या होता है मेरे भाई? ये उपग्रह होता है, लेकिन उपग्रह ये आपका प्रकृति वाला नहीं होता है, कृत्रिम होता है, कृत्रिम उपग्रह। तो ये आपका आकाशीय पिंड नहीं होगा, ठीक है, ये बनाया जाता है सैटेलाइट, तो ये अलग हो जाएगा। आई नेक्स्ट, चलिए बोला कि एक लड़की की ओर संकेत करते हुए एक आदमी ने कहा कि वह मेरी ग्रैंड मदर की इकलौती संतान के पति के इकलौते बेटे की पत्नी है, की बेटी है। अरे वाह, देखिए वह मेरी यानी कि एक लड़की की ओर संकेत करते हुए आदमी कह रहा है भाई, यहाँ पर आदमी है, कहिए क्या कह रहा है। मेरी ग्रैंड मदर यानी कि मम्मी की, आपका मम्मी हो जाएगी या फिर पापा की मम्मी हो जाएगी, ठीक है, कुछ भी हो जाए ग्रैंड मदर ही लगेगी। की इकलौती संतान यानी कि मेरी मम्मी हो जाएगी, ठीक है, कि इकलौती संतान यानी कि मेरी ग्रैंड मदर की इकलौती संतान के पति, यहाँ पर इसके पापा हो जाएंगे, ठीक है, आदमी के पापा हो जाएंगे। संतान, इकलौती संतान के पति हो गए कि इकलौता बेटा है। अरे यार इतना कहने के बाद आदमी खुद को बोल रहा है, ठीक है, इकलौता बेटा आदमी खुद हो जाएगा। की पत्नी यानी आदमी की कोई यहाँ पर पत्नी हो गई, ठीक है, की बेटी, तो पत्नी की यहाँ पर बेटी या फिर आदमी की बेटी। तो बोला कि आदमी का लड़की से क्या संबंध है, लड़की का पिता लगेगा, आंख मूंदिए और मार दीजिए। आई नेक्स्ट, चलिए इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। बोला है कि भारत विकसित देशों में जेनेरिक दवाओं की आपूर्ति करने वाला सबसे बड़ा देश है, ऐसा स्टेटमेंट बोल रहा है। भारत जो है विकसित देशों में, यानी कि जो देश विकसित हैं उन देशों में जेनेरिक दवाओं की आपूर्ति करने वाला सबसे बड़ा कौन है भाई, देश है।
चलिए निष्कर्ष बोल रहा है कि भारत एक विकसित देश है मेरे भाई, गलत। भारत को कहाँ बोल रहा है कि विकसित देश है, वो तो बोल रहा है कि भारत विकसित देश में, यानी कि जो देश विकसित है उसमें जेनेरिक दवाओं की आपूर्ति करने वाला सबसे बड़ा देश है। तो इसका मतलब थोड़ी नहीं है कि भारत एक विकसित देश है, ठीक है, एक गलत हो जाएगा। बोला कि दुनिया को दवा उपलब्ध कराने वाला भारत दुनिया का एकमात्र देश नहीं है, बिल्कुल सही है मेरे भाई, क्योंकि यहाँ पर बोल रहा है कि उत्पादन उसको आपूर्ति कराने वाला बड़ा देश है, इसका मतलब है कि इसके अलावा भी और सारे देश हैं, ठीक है, तो और सारे देश हैं तो इसका मतलब और आप निकाल सकते हैं कि एकमात्र देश भारत ही नहीं है, इसके अलावा बहुत सारे देश हैं, ठीक है, तो दूसरा बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी केवल दो। आई नेक्स्ट, चलिए नब्बे समझ लीजिए। नब्बे क्या बोला है भाई, एक लड़का पच्चीस मीटर पश्चिम की तरफ चलता है, चला दीजिए, डायरेक्शन बताए हैं ना, एन ई एस डब्ल्यू, पश्चिम चल गया पच्चीस, दाएं मुड़ता है नहीं कि ऊपर चल गया, कितना चल गया दस, उसके बाद दाएं मुड़कर पंद्रह चल गया, यहां पर आ गया है पंद्रह, फिर दाएं मुड़ता है और एक सौ पैंतीस चलता है, दाएं मुड़ेगा तो यहाँ पर नाइन्टी डिग्री पर आएगा तो नीचे आएगा, लेकिन एक सौ पैंतीस यानी कि पैंतालीस डिग्री और चल गया है, ठीक है, क्लॉकवाइज में, तो ऐसे आ रहा है तिरछा। तो बोला कि अंत में किस दिशा में चल रहा है मेरे भाई, यहां से डायरेक्शन खींच के देख लीजिए, जहां ना समझ में आए डायरेक्शन खींच के देख लीजिए, यानी कि एन ई एस डब्ल्यू किसके किसके बीच में है, तो आप कहेंगे साउथ और वेस्ट, वेस्ट को, वेस्ट के है।